असलाम अलेकुम मैं आपके अपनी वैट थिरा सेईज आजको जो हमारा टॉपिक है बहुत जादा कॉमन है क्योंके यूटी आई का इंफेक्शन जो है वह बहुत तेजी से कैट में फैर रहा है और कुछ लोगों के मुझे इंस्टाग्याम पर मैसेज भी आये था को मैंन्ट निचोपे यूट्रा चैबीच की अबहुत इनफेक्शन का इंफेक्शन करते हैं और कॉंसे बेक्रवी टेक्टाइवitaire का सपार्थ mut के लिटर बॉक्स की क्लीनिंग का ख्याल नहीं रखते तो वहां से भी हमारी केट को infection होने के chances होते हैं इसके इलावा बहुत सी contaminated places जोती हैं उनसे भी होने के chances होते हैं इसलिए अपनी केट की cleaning का बहुत जाधा ख्याल रखें और उसकी बहुत जाधा ख्याल रखें और जितनी भी अच्छी फूट हैं बहुत जाधा महिंगी हो चुकी हैं जिसकी विद्धा से लोग मजबूरान अपनी केट को लोकल फूट दे रहे हैं तो मैं आप लोगों को यही कहूंगी कि आप उनको जहें होमेड फूट में भी अपने ऐसा नहीं करना के बिल्कुल जास्टीकन ही देते रहें आप उसके अंदर कभी-कभी सब्सक्राइब करके दे सकते हैं और होमेड फूट की रेस्पी मेरे चै अपर यूरी निट्यक इंफेक्शन में क्या होता है कि कैट के जो किट्नी होती है वो इफेक्ट होते हैं और इसमें जो है किसी बीरीजन के वज़ा से हो सकते हैं लोकल फूड की वज़ा से हो सकते हैं कॉन्टैमिनेटीड वाटर की वज़ा से हो सकते हैं यह जब हाँ अप करती है इसको थोड़ा थोड़ा नाता है रुक्रूप के यूरन आता है उसके साहती यूरन के बहुत गंदीडियों आती है और इसके इलावा यूटर इफेक्ट और नेक्स हम बात करते हैं यह बहुत जादा कमने के अंदर इस एक्टेरिया के वादा से dio सकता है Cambridge of urine की डैफ्रीज होती है 95 ऺदर जा फस जाती है जिसकी जाएं को सई नहीं आता चाट को पेन होती है तो इससे प्राब्लम हो सकती है और आप में साइन स्यम्टम चोर्प करती है वह रूपर हो नुहिंग से उसकी you has a lot दिने की बहुत तेजी स्मेल तेग्स होता है उसकी युरैरण से फिलयता है और प्रेक चांटा धुम्रेक से बहुत हार्इब करते बहुत ही साथ अगर उरlaughs करती खाना पी गूरल रहेंने लगती है मिरुन नहीं करती जगा पर श्काओना लगती हैं, तो इसमें क्या होता है, कि आपने इपनी cat का बहुत जादा ख्या रहा रखना होता है, आपने देखना है कि cat urine पास करी यह नहीं करी, सम टाइम क्या होता है कि care जो हती है वो staining करती रहती है लोग समझते हैं कि care को kon cure patient हो गई है तो ऐसा नहीं होता सम टाइम care जो हती है वो UTI के वεται AH वह जोड लगाती है लेकिन उसको urine नहीं आता तो आपने लेटर वॉक्स को जाकर देखना है कि उसमें यूरन के कलंप है या नहीं है अगर नहीं है तो आपने फॉरन से किसी वेट से कंसल्ट करना है ताके वो डाइगनोज कर सकें कि इसको क्या प्रॉबलम है और उसका टाइम पर ट्रीट्मेंट हो सके और नेक्स हम बात क क्रिस्टल हो सकते हैं और इसे साथ ही हमें अल्टरसॉंड एक्सिर करवाना पर ता है और उसके साथ ही हमें अपनी फूर क舞रे पुली सत्ते हैं अर इसमें different renal food आती हैं जो के आप अपनी cat को दे सकते हैं और इसमें जो है diamond care की food आती है royal cannon की food आती है और इसके लावा hills और happy cat की food जो है ये तमाम food काफी अच्छी है जो कि आप अपनी cat को दे सकते हैं जब उसको जो है urinary tract infection होता है और आमने दूसरी simple जो dry food होती है अपनी cat को नहीं देनी और cat को आपने जादा से जादा पानी देना है ताके जो infection है वो बाहरी निकल जाए urine के जरिए और नेक्स हम बात करते हैं कि इस तरह से आप उसकी treatment कर सकते हैं treatment जो है आप खुद भी कर सकते हैं इसमें जो है आप अगर देखते हैं कि cat को बिल्कुल ही urine नहीं आ रहा मतलब उसका bladder fill हो चुके है और यूरे नहीं आ रहा है तो आपको यूरी नहीं कर सकते हैं आपको वेट के पास लेकर आना पड़ता है और इसके इलावा जो है surgery की जाती है और surgery के में क्या होता है कि वो उसकी जो stones और crystal होते हैं वो उनको निकाल देते हैं वेट और इसके इलावा लिटियोट्रिप्सी किया जाता है इसमें क्या होता है कि laser के जरीए cat की जो stones होती है उनको तोड़ दिया जाता है ब्रेक कर दिया जाता है और वो यूरेंट के जरीए बाहरी निकलाती है लेकिन ये procedure अभी तक पाकिस्तान में नहीं है आउट आफ कंट्री में ये क्या जात है इसमें अपने एक साशे लेना है जो के 25-30 विपेक आता है अपने इसको 25 ml पानी के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें से आपने 2-3 ml अपनी cat को सुबह और शाम में देना है इसे प्रॉब्लम काफी हद तक solve हो जाती है और इसके इलावा अपनी cat को homeopathic drop आते और इसमें अपनी cat को साथी आपने दिन में दो अदफा देना होता है और इसके साथ यह अपनी cat अंटिवायकिक लगाना ही यह होती है in sasipan की नाम से जाता है और पेंस oldain, your ब्लॉकिज होती है तो आपने तमाम एडिसन जब भी देनी है आपने वेट से जरूर करना है ताके वह आपको डोस बता सकेंगे कि आपने अपनी को डोस देनी है और मैं आप लोगों को यही कहूंगी कि कैट की फूड का बहुत जादा ख्यार रखें उसको रिनल फूड ही द बताऊंगी इसने आपने क्या करना है अपने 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 क्या काम होता है और उसकी यूरेंट की फूड में डेली मिक्स करके देना है इससे भी प्रॉब्लम काफी अत्ता कम हो जाती है मैं वहीड करती हूं आप लोगों के लिए वीडियो काफी हेल्फुल होगी अगर जो कमेंट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं नए नए टॉपिक पर सद्यस्ट कर सकते हैं और मेरी इंस्टाग्राम की आइडी से नेम से है डॉक्टर हीरा सेद के नाम से जाए मुझे फॉलो करें और नए नए टॉपिक सद्यस्ट करें ताकि हम अच्छी वीडियो बनाइ झाला हाफीज